साथियों, हमारे उपनिशदों का ये ज्ञान, वेदों का ये चिंतन, ये केवल आध्यात्मिक या दासनिक आकर्षन का ही शेत नहीं है। वेद और वेधान्त में स्रिष्टी और विज्ञान का भी दर्शन है। अगर आज हम क्लाइमेट चेंज की चर्चा करें, तो हमारा एक पूरा वेद परियावरण को समर्पित है। आज विश्वजिन समस्याओं से जूज रहा है, उसकी चर्चा हजारों साल पहले हुई है। कितने ही वेध्यानिकों को, इसने आकरसित भी किया है। कितने ही वेध्यानिकों ने, इसमें गंबीर रुची भी दिखाई है। हम सबने निकोला टेशला का नाम सुनाई होगा। टेशला के बिना ये आधुनिक विश्व आज ऐसा नहीं होता, जैसा हम देख रहे हैं। आज से एक सदी पहले, जब स्वामी विवेकानन जी अमेरिका गए थे, तो निकोला टेशला से उनकी मुलाकास हुई थे। स्वामी विवेकानन जी ने टेशला को जब उपनी शदों की ज्यान, वेदान की ब्रह्मान व्याख्या के बारे में बताया था, तो वो हत प्रत थे। आकाश और प्राण जैसे संस्कृत सब्दों से ब्रह्मान की जैसी गहरी चर्चा उपनी शदों में की गई हैं। टेशला ने कहा कि वो इसे आदुनिक विज्यान की भाशा में गणितिय समीकरों में ले करके आएंगे। उन्हें लगा था कि वो इस ग्यान से विज्यान की सबसे गुट पहलियों को सुल जा सकते हैं। हाला कि बाद में कई और रिसर्च हुई जो चर्चा स्वामी वीवेखानन जी और निकोला टेशला की हुई थी। अलग तरी से अलग तरीके से वो चीजयां आज हमारे सामने आई हैं। आज भी काफी रिसर्च हो रही हैं। लेकिन कहीं ने कहीं ये एक प्रसंग हमें अपने अपने ग्णान को लेकर पुनर चिंतन करने को प्रेरित करता है। आज हमारे यहां युवाओं को इस द्रश्टी से भी जानने, सोचने और समझने की जरूरत है। और इसलिए समवाद उपनिशद जैसे पुस्तक अक्षर की आत्रा पर इतना गहन मंतन ये हमारे युवाओं के लिए एक नया आयाम खोलेगी। उन्हें वैचारी गहराई देगी। झाल झेखं होल्य श्याहन जर जात्रा आत्रा पर इतना जरूरत है।